उत्तर प्रदेश के राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में मानदेय पर लगातार नियुक्ति की जा रही है और इसी का छात्र यहाँ पर बड़ा विरोध भी कर रहे हैं। जी हाँ, इस नियुक्ति का छात्र विरोध कर रहे हैं। विरोध क्यों कर रहे हैं और क्या आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। देखिए, अर्हता का विवाद है और उसके बाद भी आउटसोर्सिंग के माध्यम से यह भर्ती की जा रही है और इसी को लेकर प्रतियोगी छात्रों ने सवाल भी उठाए हैं और साथ में मुख्यमंत्री जी को ट्वीट भी किया है। प्रदेश के 890 राजकीय माध्यमिक विद्यालय हैं, ठीक है, उसमें ये नियुक्ति की जा रही है। छात्रों का ये कहना है कि जब lt grade शिक्षक भर्ती में, देखिए lt grade शिक्षक भर्ती में शिक्षक के पदों पर समकक्ष अर्हता को लेकर विवाद है और इसी कारण से lt grade की नई शिक्षक भर्ती नहीं आ रही, जबकि लगभग दस हज़ार पदों पर अधियाचन प्राप्त है, सब कुछ ओके है, लेकिन विज्ञापन नहीं आ रहा। तो फिर आउटसोर्सिंग से किस आधार पर यह भर्ती की जा रही है, ठीक है, क्योंकि आउटसोर्सिंग से आप भर्ती कर सकते हैं और नियमित वाली जो भर्ती है उसके लिए यहाँ पर आपका अब यहाँ पर विवाद है अर्हता को लेकर, तो किस प्रकार से। अब यहाँ पर देखिए, दस माह का तीस हज़ार रुपये प्रति माह के यहाँ पर मानदेय के हिसाब से ये लोग भर्ती कर ले रहे हैं और ये कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। और ये आप देखिए कुल जो पद हैं कंप्यूटर शिक्षकों के वो यहाँ पर देखिए दिखाए गए हैं, कुल सोलह सौ सैंतीस पद खाली हैं। ये देखिए कुल सोलह सौ सैंतीस पद खाली हैं और इन्हीं को भरा जा रहा है। इसी को लेकर छात्र विरोध कर रहे हैं और ये गलत भी है, क्योंकि जब नियमित भर्ती समकक्ष अर्हता विवाद के कारण नहीं हो रही है तो इस तरह से बैक डोर से भर्तियों को भी नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसे बैक डोर से भर्तियां होंगी तो कभी भी lt grade के तहत ये जो भर्तियां हैं कभी भी आएंगी नहीं और ये अधियाचन ऐसे ही पड़ा रहेगा। आपकी इस पर क्या राय है ज़रूर बताइएगा। वहीं पर अंतर जनपदीय तबादले पर रोक लगने से शिक्षकों की जो उम्मीद है वो पूरी तरह से टूट चुकी है, उस पर पूरी तरह से पानी फिर चुका है। फिलहाल बीएसए कार्यालय में कार्यमुक्त होने के लिए शिक्षकों की भीड़ तो उमड़ी, लेकिन उन्हें यहाँ पर कार्यमुक्त नहीं किया गया। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो चयनित छात्र थे और जो यहाँ पर ट्रांसफ़र मिला है जिन छात्रों को, केवल उन पर रोक लगाई गई है, सब पर नहीं लगाई गई है। और सत्रह जुलाई को इसको लेकर सुनवाई होनी है और उसके बाद जो फैसला आएगा वो सचिव साहब कह रहे थे कि आगे करेंगे, क्योंकि उन्होंने एक ऑडियो एक छात्र से मोबाइल पर बात भी की है, उसके बाद ऑडियो यहाँ पर वायरल भी हुआ, हो सकता है आपने सुना भी हो, जहाँ पर उन्होंने कहा है कि सत्रह जुलाई को सुनवाई होगी, उसके बाद हम समस्या का निस्तारण करते हुए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो भी शिक्षिकाएँ हैं उनका भी हम जो है ट्रांसफ़र है वो कर देंगे। अच्छी अपडेट उत्तर प्रदेश से ये है कि परिवहन विभाग में बाईस सौ बावन पदों पर जल्द भर्ती होने जा रही है। ये जो भर्ती है वो प्रदेश के परिवहन विभाग में होने जा रही है, ठीक है, और इसकी घोषणा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार दयाशंकर सिंह ने खुद यहाँ पर की है। उन्होंने बताया है कि हम विभाग में दो हज़ार दो सौ।
पदों पर भर्ती करने जा रहे हैं और लगभग इसमें सोलह सौ उनचास संविदा परिचालक की भर्ती भी की जाएगी। इसके अलावा समूह गा, समूह घा के तहत पाँच सौ सैंतालीस कर्मियों की नियमित भर्ती भी की जाएगी। ठीक है, तो ये पूरी प्रक्रिया यहाँ पर शुरू हो चुकी है। अगर आप चाहें परिवहन विभाग में तो यहाँ पर आप नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। जल्द ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। अलग से भी हम आपको इसकी जानकारी दे देंगे कि किस प्रकार से आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो आगे इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें।